नमस्कार मित्रों, मेरे इस YouTube channel पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। मैं कुलदीप गौड़ आज आपके लिए लाया हूं ईशावास्योपनिषद् का सार एवं विस्तृत व्याख्यान। यह वीडियो अगर आप एक बार देख लेंगे तो आपको परीक्षा की दृष्टि से भी और ज्ञान की दृष्टि से भी अत्यंत सार्थक होगा। तो आइए प्रारंभ करते हैं सार। ईशावास्योपनिषद् शुक्ल यजुर्वेद संहिता के काण्व शाखा संहिता का चालीसवां अध्याय है। यह पहला उपनिषद माना जाता है। इससे पूर्व के शुक्ल यजुर्वेद की काण्व शाखा संहिता के उनचालीस अध्यायों में कर्मकांड का निरूपण हुआ है। इस चालीसवें अध्याय में, जिसको कि ईशावास्योपनिषद कहा जाता है, इसमें भगवत तत्व रूप ज्ञान कांड का निरूपण हुआ है। इसका पहला मंत्र ईशावास्यमिदं सर्वम में ईशावास्य शब्द आने के कारण इसका नाम ईशावास्योपनिषद रखा गया। इसमें कुल अठारह मंत्र हैं। इसकी प्रमुख सूक्तियां हैं कबीर मनीषी परिभू स्वयंभू, यह आठवां मंत्र है। अविद्यया मृत्युम तीर्त्वा विद्यया मृतमश्नुते, यह ग्यारहवां मंत्र है। हिरण्मयेन पात्रेण सत्यस्य पिहितं मुखम, यह पंद्रहवां मंत्र है। और अग्ने नय सुपथा राये अस्मान, अग्ने नय सुपथा, यह अठारहवां मंत्र है। तो यह ईशावास्योपनिषद का सामान्य सार समाप्त हुआ। इसके बाद यदि आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो ये आपको अठारह मंत्र दिखाए जा रहे हैं। एक एक करके इनका अध्ययन कर लेते हैं। तो आइए प्रारंभ करते हैं। मंगलाचरण। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। अर्थात वह पूर्ण है, यह भी पूर्ण है। पूर्ण से पूर्ण ही उदित होता है। पूर्ण से पूर्ण को निकालने के बाद पूर्ण ही शेष रहता है। पहला मंत्र, ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किंच जगत्यां जगत् तेन त्यक्तेन भुञ्जीथा मा गृधः कस्य स्विद्धनम्। इसका अर्थ है कि जगत्याम यत्किंच जगत इदं सर्वम ईशावास्यम तेन त्यक्तेन भुञ्जीथा मा गृधः धनम कस्य स्वित। अर्थात जगत्याम यत् किंच, इस जगत में जो कुछ भी जगत दिखाई दे रहा है, ठीक है, इदम सर्वम ईशावास्यम, वह सब कुछ ईशा अर्थात ईश्वर से वास्यम व्याप्त है। तेन त्यक्तेन भुंजीथा, इसलिए उपभोग करो, लेकिन कैसे? त्यक्तेन, त्याग की भावना से कि यह संसार समस्त इस संसार का सृष्टिकर्ता वह परमात्मा है, अपना कुछ भी नहीं। इस भावना से उपभोग करो। मां गृध, उसमें आसक्त मत हो। धनम कस्य स्वित, यह संसार रूपी धन किसका है, अर्थात किसी का भी नहीं है। द्वितीय मंत्र, कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजीविषेच्छतं समाः एवं त्वयि नान्यथेतोऽस्ति न कर्म लिप्यते नरे। अर्थात यह कर्माणि कुर्वन् एवं शतम शतम समाह जिजीविषेत एवं कर्म त्वयि नरे न लिप्यते इतः अन्यथा न अस्ति। तात्पर्य है कि यह कर्माणि कुर्वन् शतम समाह जिजीविषेत, यहाँ इस संसार में जिसकी बात की गई है प्रथम मंत्र में, इस जगत में कर्माणि कुर्वन् शतम समाह जिजीविषेत, कर्मों को करते हुए, कर्म अर्थात अपने कर्तव्य को करते हुए शतम समाह जिजीविषेत, सौ वर्षों तक जीने की कामना करनी चाहिए, इच्छा करनी चाहिए। अब आपको लग रहा होगा कि ये तो जीने की बात करने लगे हैं, तो कहा हाँ, मानव जन्म ही इसलिए मिला है। तो एवं कर्म त्वयि नरे न लिप्यते, इस प्रकार से यदि आप आचरण करेंगे, अर्थात इस जगत में रह कर के अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए सौ साल तक जीने की इच्छा करेंगे, तो आप कर्मों में लिप्त नहीं होंगे। अर्थात कर्म करना ही है, कर्म को त्याग कर आप सोचें कि जो आजकल में चल पड़ा है कि किसी गुरु की शरण में जा कर के और पता नहीं सारे काम काज छोड़ करके आपने जितने भी कर्तव्य हैं, मनुष्य जब जन्म लेता है तो उस जन्म लेने के साथ ही उसके बहुत सारे कर्तव्य आते हैं, उसके इस समाज के प्रति कर्तव्य हों, उस परिवार के प्रति कर्तव्य है, उस मित्र के प्रति कर्तव्य हों, उस विद्यालय के प्रति कर्तव्य है, जहाँ जहाँ वह जाता है, इन कर्तव्यों को करना ही कर्म, कर्माणि कुर्वन् जिजीविषेत यह कहा है। इन कर्तव्यों को छोड़ करके आप सोचें हिमालय की कंदराओं में जाकर के आपको ज्ञान प्राप्त होगा और मोक्ष की प्राप्ति होगी, यह उपनिषद कहता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता। इसलिए अपने कर्मों को करते हुए जो सौ वर्षों तक जीने की कामना करता है, ऐसा पुरुष कर्मों के बंधन में लिप्त नहीं होता।
एवं त्वयि इतः अन्यथा नास्ति, इससे अन्य कुछ भी नहीं है। अर्थात आपको संसार चक्र से मुक्ति के लिए अपने कर्तव्यों का पालन करना ही होगा। यह द्वितीय मंत्र। तृतीय मंत्र की ओर बढ़ते हैं। असुर्या नाम ते लोका अंधेन तमसावृताः तास्ते प्रेत्याभिगच्छन्ति ये के चात्महनो जनाः। असुर्या नाम लोकाः ते अंधेन तमसा आवृताः ये के च आत्महनः जना ते प्रेत्य तान अभिगच्छन्ति। यहाँ कह रहे हैं कि असुर्या नाम का लोक है। असुर्य अर्थात असुर संबंधी, राक्षसों संबंधी, पापियों संबंधित एक लोक है जिसे नरक लोक कहा जाता है। वह जो नरक है, अंधेन तमसा आवृतः, घने अंधकार रूपी अज्ञान से आवृत ढका हुआ है। और जो व्यक्ति अपना कर्तव्य का पालन नहीं करते हैं और किसी और विधि से उस परमात्मा को प्राप्त करने का चिंतन भजन करते हैं और अपने कर्तव्यों को छोड़ करके अन्य कर्मों में लिप्त रहते हैं, वे प्रेत्य प्रेत बन करके वे वे आत्महनः जनः, आत्मघाती पुरुष, अपना ही नाश करने वाले पुरुष प्रेत्य प्रेत बनकर तान अभिगच्छन्ति, ऐसे असुर्या नाम के लोक में गिर पड़ते हैं। यह है तृतीय मंत्र। चौथा मंत्र देखते हैं। अनेजदेकं मनसो जवीयो नेन देवा आप्नुवन् पूर्वमर्षत् तद्धावतोऽन्यानत्येति तिष्ठत् तस्मिन्नपो मातरिश्वा दधाति। अर्थात तत् अनेजत एकम मनसः जवीयः पूर्वम अर्षत् एनत देवाः न आप्नुवन् तत् अन्यान धावतः तिष्ठत् अत्येति तस्मिन् मातरिश्वा अपः दधाति। अर्थात वह तत् अनेजत, वह जो परमेश्वर है, अनएजत न चलता हुआ अचल, एकम मनसः जवीयः, एकमात्र मन से भी जवीयः तेज गति वाला है। एतद देवाः न आपनुवन पूर्वम अर्षत, पूर्व काल में देवाः अपि देव भी तान न आपनुवन, देवता भी उस परमेश्वर परब्रह्म परमात्मा को नहीं पा सके। तत् वे जो परब्रह्म परमात्मा है वो अन्यान धावतः, अन्यों के दौड़ते हुए भी, चाहे कोई कितनी भी तेज दौड़ रहा हो, तिष्ठत स्थिर रहते हुए ही अत्येति अतिक्रमण कर जाते, अतिक्रमण कर जाते हैं, अर्थात समस्त रूप से जान लेते हैं। उस परब्रह्म परमात्मा को जानने के लिए किसी महान यत्न की आवश्यकता नहीं है, वह सब कुछ जानता है, सर्वज्ञ है। तस्मिन अपोमातरिश्वा दधाति, उस परब्रह्म परमात्मा से ही वायु आदि देवता भी अपनी शक्ति का संपादन करते हैं। जितने भी महाभूत हैं, जितने भी देवता हैं, जितने भी इस सृष्टि के संचालन करने वाली शक्तियों के अधिष्ठाता देवता हैं, वे सभी देवता भी उसी परमेश्वर से शक्ति प्राप्त करके इस सृष्टि का संचालन करते हैं। यह है चौथे मंत्र का अर्थ। आइए पांचवें पर चलते हैं। तदे जति तन्ने जति तद्दूरे तद्वन्तिके तदंतरस्य सर्वस्य तदु सर्वास्यास्य बाह्यतः। अब उसका परिचय दे रहे हैं कि वह ब्रह्म कैसा है। कहा कि तत् एजति तत् न एजति, तत् दूरे तत् उ अंतिके, तत् अस्य सर्वस्य अंतः तत् अस्य सर्वस्य उ बाह्यतः अस्ति। कहा कि वह परमात्मा का लक्षण क्या है, तो उसका स्वरूप बता रहे हैं कि तत् एजति वह चलता है, तत् न एजति उसमें गति नहीं है, वह चलता भी और नहीं भी चलता है। तत् दूर है वह बहुत दूर है, और तत् वो अंतिके वह आपके बहुत करीब है। तत् अस्य सर्वस्य अंतः वह इस समस्त सृष्टि के समस्त जगत के अंतः अंदर प्रविष्ट है। तत् अस्य सर्वस्य उ बाह्यता और वह परब्रह्म परमात्मा इस समस्त सृष्टि से बाह्य बाहर भी है। यह विचित्र वर्णन किया गया है इस मंत्र में उस परमेश्वर परमात्मा का। छठा मंत्र है, यस्तु सर्वाणि भूतान्यात्मन्येवानुपश्यति सर्वभूतेषु चात्मानं ततो न विजुगुप्सते। यह तो सर्वाणि भूतानि सर्वभूतेषु च आत्मनि एव अनुपश्यति तत् सः न विजुगुप्सते। कहा कि तू जो सर्वाणि भूतानि सर्वेषु भूतेषु च आत्मनि एव अनुपश्यति, सभी प्राणियों पदार्थों को और सभी प्राणियों पदार्थों में स्वयं को ही देखता है, अर्थात इस सृष्टि के समस्त पदार्थों में स्वयं को देखता है और समस्त पदार्थों में स्वयं का भान करता है, तब वह ततः स न विजुग ततः स न विजुगुप्सते। यदि व्यक्ति ऐसा करने लगता है, मनुष्य ऐसा करने लगता है, प्राणी ऐसा करने लगता है, तो न विजुगुप्सते, वह किसी से घृणा नहीं करता, उसके मन में किसी के प्रति वैर भाव उत्पन्न नहीं होता। यह है छठे मंत्र का अर्थ। सातवां मंत्र है, यस्मिन् सर्वाणि भूतान्यात् मेवाभूद्विजानतः तत्र को मोह कः शोकः एकत्वमनुपश्यतः। यस्मिन् अभिजानतः सर्वाणि भूतानि आत्मा एव अभूत। जहां सत्य को जानते हुए सर्वाणि भूतानि सभी प्राणी एक आत्मा एव अभूत आत्मा के रूप में ही परिणत हो जाते हैं, आत्मा के रूप सब एक आत्मा हो जाते हैं। तत्र एकत्वम अनुपश्यतः, वहाँ एकत्व की भावना का निदर्शन करते हुए, एकत्व की भावनाओं को देखते हुए को मोह कह शोकः, क्या मोह है, क्या शोक है, अर्थात कुछ भी नहीं। अर्थात जहाँ सत्य को जानते हुए सभी प्राणी एक आत्मा के रूप में बदल जाते हैं, वहाँ एकत्व का अनुभव करते हुए उन मनुष्यों में न तो मोह होता है और न शोक होता है। यही भावना गीता इत्यादि में भी व्यक्त की गई है। वस्तुतः उपनिषद और गीता, गीता को उपनिषद का सार ही कहा जाता है। आपको कई मिलता जुलता व्याख्यान मिलेगा। तो यह था सातवें मंत्र का अर्थ। अगर आगे बढ़ते हैं आठवें मंत्र पे। सपर्यगाच्छुक्रमकायमव्रणमस्नाविरं शुद्धमपापविद्धं कविर्मनीषी परिभुः स्वयंभू याथा तथ्यतोऽर्थान् व्यदधाच्छाश्वतीभ्यः समाभ्यः। अर्थात स शुक्रम अकायम अव्रणम अव्रणम अस्नाविरम शुद्धम अपापविद्धम पर्यगात कवि मनीषी परिभू स्वयंभू शाश्वतीभ्यः समाभ्य याथा तथ्यतः अर्थान व्यदधात। अर्थात वह ते, परम तेजोमय शुक्रम तेजोमय अकायम शरीर रहित अव्रणम घाव रहित अस्नाविरम स्नायु रहित नसें नसों से रहित शुद्धम शुद्ध अपाप विद्धम पाप से रहित पर्यगात पर्यगात चारों तरफ से व्याप्त कवि कवि परिभू सब कुछ जब चारों तरफ से परिभू चारों तरफ से व्याप्त स्वयंभू स्वेच्छा से जन्म लेने वाला और शाश्वतीभ्य समाभ्य अनादिकाल से अर्थान व्यदधात अर्थों का सृजन करते हैं, इस समस्त सृष्टि का सृजन करते हैं। वह जो परमात्मा है वह परम सार यह है कि वह परम तेजोमय शरीर रहित छिद्र रहित घाव रहित सिराओं अर्थात नसों से रहित अर्थात भौतिक देह से रहित शुद्ध सच्चिदानंद स्वरूप शुभाशुभ कर्म रहित जो परमात्मा है वह कर्म फल शून्य है और उस कर्म फल शून्य जो परमात्मा है वह या वह या वो मनुष्य जो इन सब चीज़ों को जानता है, वह याथा तथ्यता वास्तविक अर्थों का सृजन करते हैं, इस सृष्टि का निर्माण करते हैं। जितना मैं समझा हूँ यह अर्थ बताने का प्रयास किया है। नवा मंत्र है, अंधन तमः प्रविशन्ति ये विद्यामुपासते ततो भूय इवते तमो य विद्यायां रताः। ये अविद्याम उपासते, जो अज्ञान की उपासना करते हैं, जो वास्तविक वस्तु नहीं है, उस अवास्तविक की कल्पना, उस मोह में लोभ में फंसे रहते हैं, वे अंधन तमः प्रविशन्ति, वो घोर अंधकार रूप अज्ञान में प्रवेश कर जाते हैं, उस नरक में प्रवेश कर जाते हैं। और ये विद्यायाम रताः, और जो विद्या यानी ज्ञान में रत हैं, ते भूयः इव अंधन तमः प्रविशन्ति, वो और भी उस घने अंधकार रूपी नरक में गिर जाते हैं। अब आप कहेंगे ये कैसा, जो अज्ञानी है वह घने अंधकार में गिरे, यह तो ठीक है, लेकिन जो ज्ञानवान है, विद्या में रत है, वह भी उस घोर, उससे भी घनघोर अंधकार में गिर जाए, ऐसा कैसे? तो कहते हैं विद्यायाम रताः अभिमानी, जो यह कहता है कि मैंने चीज़ जान ली है और उसको अभिमान होता है, वह जो जान लेने का अभिमान है वह अभिमान ही उस विद्यारत को नरक में, उस घने अंधकार में गिरा देती है। यहाँ कहने का तात्पर्य यह है कि आपने यदि सत्य को जान लिया है तो आप तदनुकूल हो जाएंगे। अब आपने तदकु-, तदनुकूलता अर्थात उस पर, परमेश्वर परमात्मा के सायुज्य को यदि प्राप्त कर लिया तो आप यह कहने के तो काबिल ही नहीं रहेंगे कि मैं ज्ञानी हूँ, क्योंकि जब उस परमात्मा तक विलीन हो गया, उस परमात्मा को प्या-, प्राप्त हो गया तो मैं ज्ञानी हूँ, यह भाव ही खत्म हो जाएगा। वो, वह किसी को बताने योग्य ही नहीं रहेगा, वो तो अपने आनंद में ही सच्चिदानंद स-, वह सच्चित आनंद में डूबा रहेगा। तो कहा कि जो इस प्रकार का विद्यारत है वह भी घोर अंधकार में गिर जाता है, क्योंकि वह वास्तविक रूप से उस परब्रह्म परमात्मा का सायुज्य प्राप्त नहीं कर पाता है। ये हुआ नवा मंत्र। अब आगे, अन्य देवाहुर्विद्ययान्यदाहुरविद्यया इति शुश्रुमा धीराणां ये नस्तद्विचचक्षिरे। विद्यया अन्यत एव आहु, विद्यया अन्यत एव फलम आहु, फलम अपनी तरह से जोड़ लीजिए। अविद्यया अन्यत एव आहु इति धीराणां शुश्रुमा ये न तत् विच-, विचचक्षिरे।
हमने अर्थात विद्या अन्यत एव आहु, धीराणाम, हमने धीराणाम मनीषीणाम विद्वज्जनानाम, विद्वज्जनों के विद्या अन्यत एव आहु, विद्या से अन्य ही फल होता है, अर्थात विद्या की उपासना का कोई अन्य फल है। और अविद्या अन्यत एव आहु, अविद्या का भजन करने से, अविद्या का चिंतन करने से अन्य ही वस्तु प्राप्त होती है। ऐसा हमने धीर मुनियों की, विद्वानों की वचन सुने हैं। उन ज्ञानियों ने हमें विद्या और अविद्या दोनों का महत्व, दोनों का फल बताया है। यह इस दसवें मंत्र का अर्थ है। अब इससे आगे कह रहे हैं कि विद्याम चा विद्याम च यस्तद्वेदो भयं सह अविद्यया मृत्युं तीर्त्वा विद्यया मृतमश्नुते। विद्याम चा विद्याम च यस्तद्वेदो भयं सह अविद्यया मृत्युं तीर्त्वा विद्यया मृतमश्नुते। यह तत् विद्याम सह अविद्याम च उभयं वेद, जो विद्या के साथ अविद्या का भी ज्ञान कर लेता है, दोनों के रहस्य को जान लेता है, वह अविद्या, अविद्या से मृत्युम तीर्त्वा, मृत्यु का तरण कर लेता है, मृत्यु के भय को दूर कर लेता है। यहाँ मृत्युम तीर्थवा का मृत्यु से छुटकारा पा जाता है ऐसा नहीं, क्योंकि जो जन्म लेता है वह मरता अवश्य है। गीता में भी लिखा है, जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु ध्रुवम जन्म मृतस्य च, अर्थात जो जन्म लेता है वह मरता अवश्य है। तो मृत्यु से पार पा जाने का तात्पर्य मृत्यु नहीं होगी ऐसा नहीं है, बल्कि मृत्यु का जो भय है उससे पार पा लेता है। और विद्या अमृतम अश्नुते, और जो विद्या अर्थात विद्या ज्ञान का रहस्य अर्थात उस पर इस सृष्टि के परम सत्य को जान, जो जान लेता है वह अमृतम अश्नुते, वह अमृत का पान करता है। यहाँ भी अमृत का पान करने से मतलब यह नहीं कि अमृत पकड़ के खा लेता है, यहाँ तात्पर्य है कि अमृत अमृतत्व को प्राप्त कर लेता है, अमरत्व को, यानी उसको मृत्यु का भय नहीं रह जाता, वह परम परम पर, परब्रह्म परमात्मा का सायुज्य प्राप्त कर लेता है। तो यह है ग्यारहवें मंत्र का अर्थ। अंधन तमः प्रविशन्ति ये संभूतिमुपासते ततो भूय इव ते तमो य उ संभूत्यां रताः। यह है बारहवां मंत्र। ये असंभूतिम उपासते ते अंधम तमः प्रविशन्ति। ये अर्थात जो असंभूतिम, जो प्राणी उत्पद्यमान विनाशशील सांसारिक भौतिक पदार्थों की उपासना करते हैं, असंभूतिम, ये असंभूतिम उपासते, जो असंभूतिम, संभूत कहते हैं उत्पन्न हुए को, और असंभूति कहते हैं जो उत्पन्न न हुआ हो। तो जो उस यानी जो जो बताया था कि ज्ञानवान जो रथ हैं तो वही तात्पर्य है। तो जो असंभूति में रत है, अविनाशी में रत हैं, उसी का चिंतन करते रहते हैं, अपना काम काज छोड़ देते हैं। क्योंकि यह उपनिषद हमने बताया कि अपने कर्तव्य का अपने कर्तव्य का पालन करने वाला उपनिषद है। यह यह प्रेरणा देता है कि अगर आपने मनुष्य जन्म लिया है तो पहले अपना कर्तव्यों का पालन कर, कर कीजिए। अपने कर्तव्यों के पालन के बिना अगर उस परम परब्रह्म परमात्मा का चिंतन करते हैं तो उससे आपको मुक्ति नहीं मिलेगी। तो यही कह रहे हैं कि ये असंभूतिम उपासते, ये उस परब्रह्म असंभूति की उपासना करते हैं, ते अंधन तमः प्रविशन्ति, वह घोर अंधकार में जा गिरते हैं। ये संभूत्याम रतः, और जो संभूति अर्थात इन भौतिक पदार्थों में संसार के जितने भी पदार्थ हैं उन पदार्थों के सुख दुख में जो लिप्त रहते हैं, ते ततो भूय एव ततो भूय इव अंधन तमः प्रविशन्ति, वो इससे भी घने अंधकार में जा गिरते हैं। अर्थात दोनों ही अवस्थाओं में यदि सांसारिक सांसारिक विषयों के उपभोग में ही लगे रहे तो भी आप घोर अंधकार में गिरेंगे, और यदि इन सबको छोड़ करके उस परब्रह्म परमात्मा शंभु अविनाशी का चिंतन करते रहें तो भी घोर अंधकार में गिरेंगे। तो तात्पर्य क्या है कि इन दोनों का एक संतुलन अपने कर्तव्यों के निर्वाह पूर्वक करना है। विषयों का उपभोग कीजिए, प्रथम मंत्र में ही कहा है त्यक्तेन भुंजीथा, उपभोग कीजिए किंतु कर्तव्य निर्वाह पूर्वक, और उस अविनाशी पर, परम परब्रह्म परमेश्वर का चिंतन कीजिए परंतु अपने कर्तव्यों के निर्वाह के बाद। तो यह बारहवां मंत्र इस तरह से इसका अर्थ कर दिया गया है। आगे तेरहवां मंत्र, अन्य देवाहु संभवात् अन्यदाहुरसंभवात् इति शुश्रुमा धीराणां येनस्तद्विचचक्षिरे। अब यहाँ पूर्व में विद्या और अविद्या की चर्चा की गई थी, उसी तरह लगभग वैसा ही अर्थ है। जिस प्रकार वहाँ बताया गया था कि विद्या का फल भी बताया गया है विद्वानों के द्वारा, अविद्या का फल भी बताया गया है, ठीक है, उसी तरह यहाँ भी बताया गया है कि संभव संभवात अन्यत एव फलम आहु, कि विद्वानों के द्वारा, धीराणाम, धीर पुरुषों के द्वारा, विद्वज्जनों के द्वारा, अनुभवी लोगों के द्वारा संभवात अर्थात इस भौतिक पदार्थों के उपभोग का अन्यत एव फलम आहु, अन्य ही फल बताया गया है, और असंभवात उस अविनाशी के चिंतन का अन्य ही फल बताया गया है। इति धीराणाम सुश्रुमा, ऐसा हमने धीर मनुष्यों के वचन सुने हैं।
न तत् विचचक्षिरे, उन ज्ञानियों ने हमें अच्छी तरह से उसका परिज्ञान करवाया है। न तत् विचचक्षिरे, न अस्मान, न माने हमको, तत् विचचक्षिरे उसको अच्छी तरह, विचचक्षिरे विशेषेण चक्षिरे विशेष प्रकार से ज्ञान करवाया है। चौदहवां मंत्र, संभूतिं च विनाशं च यस्तद्वेदो भयं सह विनाशेन मृत्युं तीर्त्वा संभूत्यामृतमश्नुते। यह तीन मंत्र भी पुराने तीन मंत्रों की तरह हैं कि संभूतिम च विनाशम च, जिसने संभूति को भी और विनाशम को भी, उभयम वेद, दोनों को जान लिया है। अर्थात संभूति, अर्थात यहाँ संभूति और असंभूति में एक तरफ ब्रह्म उस अविनाशी परमात्मा को बताया गया है और एक तरफ भौतिक पदार्थों को बताया गया है। तो संभूतिम च विनाशम च, जिसने उस अविनाशी और भौतिक पदार्थों दोनों का ज्ञान कर लिया है, उभयम दोनों का ज्ञान कर लिया है, वह विनाशेन विनाश अर्थ इस भौतिक पदार्थों के ज्ञान से मृत्युम तीर्त्वा मृत्यु को तर जाता है, और संभूत्या संभूति के ज्ञान से अमृतम अश्नुते अमरत्व को प्राप्त कर जाता है, अमरत्व का अनुभव करने लगता है। तो यह चौदहवां मंत्र समाप्त हुआ। पंद्रहवां है, ये बहुत जगह प्रयुक्त होता है, सुना जाता है, पढ़ा जाता है, प्रयोग किया जाता है। तो यह मंत्र है, हिरण्मयेन पात्रेण सत्यस्यापिहितं मुखं तत्त्वं पूषन्नपावृणु सत्यधर्माय दृष्टये। यहाँ परमात्मा से प्रार्थना की जा रही है कि हे पूषण, हे पूषण अर्थात पोषण करने वाले परमात्मा, हिरण्मयेन पात्रेण, हिरण्य कहते हैं सोने को, स्वर्ण को, तो हिरण्मयेन पात्रेण स्वर्णमय पात्र से सत्यस्य मुखम अपिहितम, सत्य का मुंह ढका हुआ है, सत्य इस स्वर्णमयी पात्र से ढका हुआ है। तात्पर्य क्या है कि जो संसार का सत्य है वह प्यारी प्यारी बातों से, आदर्श बातों से, आप जानते ही हैं कितने बंधन हैं। उसके लिए मुझे एक गीत याद आता है, उपकार पिक्चर का, बहुत ही है, कसमें वादे प्यार वफा सब बातें हैं बातों का क्या। तो यही जो स्वर्णमयी बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं, रिश्ते नातों में जो बातें कही जाती हैं बहुत प्यारी होती हैं, लेकिन कह रहे हैं कि यही स्वर्णमयी है, इसी स्वर्णमयी से सत्य छुपा हुआ है, वास्तविक सत्य कोई सुनना नहीं चाहता, तो वह सत्य छुपा हुआ है। तो हे पूषण, हे वह भरण पोषण करने वाले देवता, तत्तम अपावृणु, वह जो पारमार्थिक सत्य है उसको अपावृणु, उस हिरणमय पात्र को हटा करके उसे अनाच्छादित करो, उसे दिखाओ।
सत्य धर्माय दृष्टये, जिससे हमें सत्य का और अपने धर्म धर्म का हमें करना क्या है, जो कि पहले मंत्र में बताया गया था कि कर्तव्य का पालन करना है, तो वह उस आखिर इन बातों को हटा दीजिए। यह जो कस्मे वादे प्यार वफा सब, इन बातों को हटाइए और इनके हटाने से हमें अपने धर्म का, उस सत्य का बोध कराइए। उस हिरणमय पात्र को हटा दीजिए ताकि हमें सत्य का बोध हो सके। यह पंद्रहवां मंत्र। आइए सोलहवां मंत्र पढ़ते हैं कि पूषन्ने कर्षे यम सूर्य प्राजा पत्यव्यूह रश्मीन समूह तेजो यत्ते रूपम कल्याणतमं तत्ते पश्यामि योसावशो पुरुषः सोऽहमस्मि। कि हे पूषन, यम प्राजापत्य, आप यम हैं, नियंत्रण करता है, प्राजापत्य इस प्रजा के पति अर्थात स्वामी हैं, सूर्य तेज सूर्य स्वरूप हैं, तेजः तेज स्वरूप हैं, रश्मिन समूह इन रश्मियों के समूह वाले हैं, अनेक किरणों वाले हैं, रश्मिन समूह व्यूह अपने इन रश्मियों के समूह को समेट लो। कि हे पूषन यम, हे पूषन अर्थात भरण पोषण करने वाले, यम नियंत्रणकर्ता, प्राजापत्य प्रजाओं के पति पालन करने वाले स्वामी, सूर्य तेजः जो तेजोमय सूर्य हैं आप, अपने रश्मिन समूह व्यूह अपने रश्मियों के समूह को समेट लीजिए। अर्थात संसार में यह जो अज्ञान फैला हुआ है वह अज्ञान के कारण को अपने पास समेट लीजिए। हमें बहुत दिक्कत हो रही है। यदि आप उन रश्मियों को समेट लेंगे तो हमें वास्तविक अर्थ का, वास्तविक सत्य का ज्ञान हो सकेगा। और तत्ते जिससे ते कल्याण तमम रूपम पश्यामि, तुम्हारे कल्याणकारी स्वरूप को देखना चाहता हूँ। इन रश्मियों के कारण, इस अत्यंत उत्कट प्रकाश के कारण मैं आपका वास्तविक स्वरूप नहीं देख पा रहा हूँ। तो अपनी उन रश्मियों को आप समेट लीजिए। यह असौ पुरुषः स असौ पुरुषः अहमस्मि, क्योंकि वह जो पुरुष आप हैं वही पुरुष मैं भी हूँ, मैं भी वही आत्मा हूँ। तो मुझे खुद के साथ सायुज्य को प्राप्त कर जाने दीजिए। अपने इस अंधकार जिसके वजह से यह संसार में अंधकार व्याप्त है, उस कारण को हटा दीजिए ताकि मैं भी आपके स्वरूप को पा सकूं। आप भी वही हैं। असौ पुरुषः सह, यह असौ पुरुष जो आप हैं, सह असौ पुरुषः अहम अस्मि, वह मैं भी हूँ। तो हे भगवान, आप इन अज्ञान के कारणों को दूर कर दीजिए।
यह सोलहवां मंत्र हुआ। अब है सत्रहवां मंत्र। वायुरनिलममृतमथेदं भस्मान्तं शरीरम ओम क्रतो स्मर कृतं स्मर क्रतो स्मर कृतं स्मर। अथ अब ये वायु, ये प्राण और इंद्रियां अमृतम अविनाशी अनिलम अनिल में प्रवेश कर जाएं। ये वायु अर्थात ये प्राण इंद्रियां अविनाशी अनिल में प्रवेश कर जाएं। इदम शरीरम भस्मांतम, यह शरीर भस्म की अंतिम अवस्था को प्राप्त कर जाए, चूर्ण हो जाए बिल्कुल। यह शरीर अग्नि में जलकर भस्म हो जाए। हे सच्चिदानंद परम तत्व क्रतो स्मर, क्रतो अर्थात वह क्रतु कहते हैं यज्ञगत पुरुष अर्थात यज्ञ नारायण भगवान को। तो उस तो क्रतो स्मर यज्ञ नारायण का स्मरण करता हूँ। कृतम स्मर, उसने जो मेरे लिए किया है मैं उसका भी स्मरण करता हूँ। क्रतो स्मर, और हे क्रतो, हे यज्ञ नारायण भगवान, स्मर स्मरण करो, मेरा स्मरण करो। कृतम स्मरण, मैं जो आपके लिए कर रहा हूँ इसका भी स्मरण करो। अर्थात मेरा आप भी ध्यान दीजिए, मैं आपका ध्यान दे रहा हूँ, मुझे आप तक पहुँचना है, मुझे आपकी प्राप्ति करनी है, इसके लिए मैं आपका भजन कर रहा हूँ। लेकिन हे भगवान, आप भी क्रतो स्मर, मेरे किए हुए को स्मरण कीजिए, मेरा विचार देखिए, मैं आपकी तरफ दौड़ा चला आ रहा हूँ, आप भी मुझे चिंतन कीजिए, मेरे को स्वयं में समाहित होने दीजिए। जैसे बच्चा अपनी माँ की गोदी में जा कर के छिप जाता है, उसी प्रकार मुझे भी अपनी तरफ आने दीजिए, मुझे अपनी अंक में भर लीजिए। तो यह क्रतो स्मर, क्रतो हे क्रतो, हे यज्ञनारायण भगवान, आपका स्मर स्मरण करता हूँ। कृतम स्मर, आपके किए हुए का भी स्मरण है, इसलिए आप भी मेरा चिंतन करें, भजन करें, मुझे अपने अपना सायुज्य प्रदान करें। यह था सत्रहवां मंत्र। अब है अठारहवां मंत्र। अग्ने नय सुपथा राये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान् युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठां ते नम उक्तिं विधेम। अग्ने नय सुपथा राये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान् युयोधि अस्मत् जुहुराणम एनो भूयिष्ठां ते नम उक्तिं विधेम। हे अग्ने, हे अग्निदेव, अस्मान राये सुपथा नय, हमें राये धन वाले सुपथा अच्छे मार्ग पर ले चलो, हमें धन धान्य की ओर बढ़ाओ। हे देव, हे अग्निदेव, हे अग्निदेव, हे अग्नि, हे अग्निदेव, अस्मान हम सबको राय परम धन की तरफ परम धन वाले सुपथा, अच्छे पथ पर, सन्मार्ग पर ले चलो, नय ले चलो। देव हे देव, विश्वानि वयुनानि, विश्वानि अर्थात समस्त वयुनानि अर्थात कर्मों को विद्वान जानने वाले, आप समस्त कर्मों को जानने वाले हैं। अस्मत् हमारे जुहुराणम मार्ग के मार्ग के विघ्न, जुहुराणम मार्ग के विघ्न, एनः ये जो पाप कर्म हैं हमारे सामने आ जाते हैं, जो हमें करने पड़ते हैं, उन पापों से युयोधि दूर कर दीजिए, उन पापों से हमें दूर रखिए। ते तुम्हारे लिए भूयिष्ठाम बार बार नम उक्तिम विधेम, नमस्कार की उक्तियां, नमस्कार की उक्तियों का विधान करते हैं। हे अग्निदेव, हमें, हे अग्निदेव हमें उस परम धन की प्राप्ति हेतु सन्मार्ग पर ले चलिए और उस मार्ग की जितनी भी बाधाएं हैं उन समस्त बाधाओं को दूर कर दीजिए। इसलिए हम आपकी बार बार स्तुति परक बातों का विधान करते हैं। नम उक्तिम विधेम। इस तरह से ईशावास्योपनिषद का सार व एक एक मंत्र का अर्थ आपको बताया गया है। आशा करता हूँ आपको यह अच्छा लगेगा। एक प्रारंभिक यह अध्यापन का क्रम है। धीरे धीरे जब मैं भी ज्ञानवान हो जाऊंगा तो धीरे धीरे अत्यंत चिंतन, अन्य शास्त्रों के चिंतन से अच्छी व्याख्या के साथ आपके साथ प्रस्तुत होऊंगा। तब तक इसी में मुझे अपना आशीर्वाद प्रदान करें। नमस्कार।